नमस्कार दोसतों, वेलकम टू माई चैनल और आजका टौपिक रहेगा कि जो वोडन फ्लोरिंग रहती है चाहे वो आपके होटल में हो चाहे वो आपके घर में हो तो आपको अपनी वोड़न फ्लोरिंग के जो ब्लैक कलो के जो माART कॉर्णर में फस जाते हैं जो मैं आपको बहुत दिखाई दे रहे इसको मैं आज बताऊँगा विद मेरी टीम मेरे साथ है this time इसको कैसे रिम्यूव करना है आपको मैं एक एक करके तरिका बताऊँगा मैं आपको आपको हमिशे ध्यान रखना है कि जब भी आप जो यह ब्लैक कलर के जो मार्क्स निकाल रहे है जो भी आपका फुनीचर है फुनीचर आउट हो रहना चाहिए ताकि इसली आपको ब्लैक मार्क्स कॉर्नर सोगे जितने भी आपके है रूम के और घर के इसली आपको दिखाए देंगे आप अपना स्टफ बहा नहीं निकालोगे तो आपको सिरफ फ्रंट फ्रंट का ब्लैक मार्क्स दिखाए देंगे तोस्तों हम यूज कर रहे हैं और आपको स्क्रबर के साथ साफ करना है जैसे इस वीडियो में आप देख रहे हूं यह कैसे साफ कर रहे है देव और जिनके घर में केमेकल्स नहीं है सिंपल सा फंडाय आप जो आपके घर में सर्फ होता है जो उसका ज्छाग है ज्छाग भी आप इसके उपर अप्लाई कर सकते हैं यह बात हमने की है टाइल्स की अब बात करेंगे हम जो वुडन फ्लोरिंग है आप देख सकते हो हमारे गजनी जी कल भी इनकी वीडियो में ने डाली थी और जवदस काम करने हैं ब्लैक मार्श निकाल दी हैं उन्हें गजनी ने बहुत ही अच्छा काम करने हैं हमारे दोस्तों देखिए जो ब्लैक कलर के मार्श से आपके वुडन फ्लोरिंग में वह सारे निकल चुके हैं और जो यह वाली वुडन है इसके अपर हमने बफिंग नहीं मारी आप देख सकते हैं इस वीडियो हैं इसकी जो फिनिशिंग है बहुत ही दूसरे टाइप की फिनिश आपको एक दाग भी नहीं दिखाए देगा जो यह वाला कॉर्णर था हमारा वो पूरा टूटली ब्लैक था अब यह बिल्कुल साफ हो जुका है आप देख सकते हो इस वीडियो में कॉर्णर बिल्कुल साफ हैं आपके दूसर अब रिव्यू के बारी आगी है आप देख सकते हैं हमने वाइट पैड डाल दिया है एर्गोडेक्स के नीचे छी के नौर्ट सी बात है जिनके घरों में मशीन नहीं है सिंपल सा तरीका गर सकते हैं वो गिला पोचा भी माह सकते हैं और गिला मॉब भी माह सकते हैं और बफिन के बाद यह आपकी फिनिचिंग रहेगी वोडन फ्लोर के उपर दोस्तों लाइक तो बनता है आपको यह वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज लाइक और शेर करना मत भूलिए ओके अलविदा लव यू आल